ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. Kahani Kursi Ki में आइए अब बात करेंगे 2024 को लेकर, क्या मुस्लिम वोटों को अपनी तरफ खींच पाएंगे मोदी। बात कर रहे हैं मुस्लिम वोट और मोदी की। ऐसा इसलिए क्योंकि मुस्लिम वोट बैंक को लेकर ही इंडिया अलायंस की तमाम पार्टियां सबसे ज्यादा उत्साहित हैं। दूसरी तरफ pm modi ने इस बड़े वोट बैंक को भी अपने साथ कब ले लिया ये विरोधियों को पता नहीं चला। 543 में से हिंदुस्तान की 80 लोकसभा सीटें ऐसी हैं जहां मुस्लिम आबादी 20 परसेंट या उससे ज्यादा है। अगर बात यूपी की आप करेंगे तो 19 के चुनाव में सहारनपुर में बीएसपी के हाजी फजलूर रहमान को 41 परसेंट वोट मिले। बीजेपी यहां नंबर दो रही, उसे 40 परसेंट वोट, वोट मिले। यूपी की नगीना सीट पर भी बीएसपी 56 परसेंट वोट के साथ नंबर वन रही। बीजेपी यहां भी 40 परसेंट वोट के साथ नंबर टू रही। मुरादाबाद से सपा के एसटी हसन 50 परसेंट वोट लेकर जीते। बीजेपी यहां भी 43 परसेंट के साथ नंबर टू पर रही। इसके साथ ही साथ अगर 2019 के चुनावों को आप देखेंगे तो 2019 के, उन्नीस के चुनाव में बीजेपी ने ऐसी 36 लोकसभा की सीटें जीती थी जहां मुसलमानों की आबादी 20 परसेंट है और इसीलिए बीजेपी कॉन्फिडेंट भी नजर आ रही है। बात अगर आप बिहार की करेंगे तो अररिया लोकसभा सीट पर बीजेपी करीब तिरपन परसेंट वोट लेकर जीती। आरजेडी के मुस्लिम कैंडिडेट को सिर्फ इकतालीस फीसद वोट मिले। इसी तरीके से अगर आप बाकी सीटों पर भी देखेंगे तो कुछ ऐसे ही आंकड़े रहे। दरभंगा की सीट पर बीजेपी 60 परसेंट वोट लेकर जीती। आरजेडी के अब्दुल बारी सिद्दीकी यहां सिर्फ 33 परसेंट वोट ही हासिल कर पाए थे। आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि 2009 में जिस कांग्रेस को 38 परसेंट मुसलमानों का वोट मिला था, 14 के चुनाव में भी उसे उतना ही वोट मिला, लेकिन बीजेपी का ग्राफ बढ़ा। 2009 में 4 परसेंट मुसलमानों का वोट पाने वाली बीजेपी को 2014 में भी 9 परसेंट मुसलमानों ने वोट दिया, यानी कांग्रेस जस की तस रही। मुसलमानों के बीच मोदी का ग्राफ 5 परसेंट जरूर बढ़ता हुआ नजर आया। मोदी का ग्राफ 2009 में 4 था, 2014 में बढ़कर ये 9 फीसद हो गया, यानी 5 परसेंट का इजाफा भारतीय जनता पार्टी ने अपने मुस्लिम वोट बैंक में कर लिया। बात मुस्लिम बहुल सीटों पर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की करें तो यूपी में राहुल उस अलीगढ़ से होकर गुजरेंगे जहां 19 में कांग्रेस को सिर्फ 4 परसेंट वोट मिले थे और वो नंबर 3 की पार्टी बनी थी। राहुल की यात्रा उस बरेली को टच करेगी जहां 19 में कांग्रेस को 6 परसेंट वोट मिले, वहां भी पोजीशन नंबर 3 की थी। राहुल उस अमेठी से भी गुजरेंगे जहां 43 परसेंट वोट, वोट तो मिले लेकिन खुद राहुल हार गए। राहुल उस प्रयागराज से भी गुजरेंगे जहां 19 में 3 परसेंट वोट मिले, पार्टी भी नंबर 3 की ही रही।
राहुल वाराणसी से भी होकर निकलेंगे, जहां से मोदी सांसद बने और कांग्रेस सिर्फ 14 परसेंट वोट ही बटोर पाई। राहुल की 24 वाली यात्रा के रूट मैप में कई सारे ऐसे लोकेशंस भी हैं जहां मुस्लिम आबादी बड़ी संख्या में है। इनमें बंगाल के भी सात जिले हैं, लेकिन फिलहाल तो इंडिया अलायंस उसी बंगाल में ही आपस में गुत्थम गुत्थी करने में जुटी हुई है। मुस्लिम वोट के आधार पर कांग्रेस ने दावा कर दिया है कि 50 फीसद सीटें उसे चाहिए इस इंडिया अलायंस में। तो वहीं जो बाकी घटक दल हैं, जो बाकी रीजनल पार्टीज हैं, वो भी कोशिश कर रही हैं। लेकिन इन सब के बीच मोदी का प्लान क्या है, बीजेपी का प्लान क्या है, आइए इस पर चर्चा कर लेते हैं। क्या राहुल जी, आपको ऐसी संभावना लगती है कि 2024 के चुनावों में जो ग्राफ मुसलमान वोटों का है ये बढ़ सकता है, ये बीजेपी के खाते में और गिर सकता है या कम हो सकता है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में इस बार जो निकाय चुनाव हुए थे उसमें लगभग इकसठ ऐसे कैंडिडेट थे जो मुस्लिम कैंडिडेट थे, बीजेपी की तरफ से जीते थे। तो ऐसा नहीं कि मुस्लिम जो वोट बैंक है वो बीजेपी की तरफ नहीं जाता है, कम जाता है। अब एक सर्वे ये कहता है कि 2019 के चुनावों में कितना सही है मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये सर्वे कहता है कि 2019 के चुनावों में लगभग 20 परसेंट, जितने हमारे यहाँ जो 14 परसेंट माना जाता है 2011 की जनगणना के हिसाब से कि 14 फीसदी मुसलमान हैं, तो उसके हिसाब से 20 परसेंट मुसलमानों ने बीजेपी को वोट किया। अब ये कितना सही है नहीं है, लेकिन ये बात सही है कि मुसलमान वोट जो है वो बीजेपी को पड़ता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं पड़ता। लेकिन अगर मैंने ये ज़्यादातर चुनावों में देखा है कि अगर चॉइस हो कि बीजेपी को रोकने वाली कोई पार्टी, बड़ी पार्टी जो है वो सामने हो, जैसे कि समाजवादी पार्टी है या फिर कांग्रेस पार्टी है या कोई और ऐसा दल जो उनको रोक सकता हो, तो मुसलमान वोट जो है उसकी तरफ झुक जाता है। लेकिन बीजेपी ना केवल इस वक्त मुसलमान वोटों पर कंसंट्रेट कर रही है, बल्कि वो क्रिश्चियन वोटों पर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट कर रही है। देखिए, नॉर्थ ईस्ट में और गोवा जैसे राज्यों में जहाँ पे क्रिश्चियन वोट बीजेपी को पड़ता है और अच्छा खासा पड़ता है, उसके अलावा जो कारण है इसका वो ज़्यादातर केरला है। केरला में अब से पहले क्रिश्चियन वोट को बीजेपी जो है अपनी तरफ नहीं झुका पाई थी, लेकिन पिछले कुछ समय में बहुत सारे क्रिश्चियन दलों ने, बहुत सारे क्रिश्चियन परिवारों ने बीजेपी को ज्वाइन किया है। ऐसे में एक और जो फैक्टर उन्हें दिखाई देता है वो ये है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस से टूटकर अलग हो रही है और बीजेपी को ये लगता है कि क्रिश्चियन समाज जो है वो बीजेपी के साथ आ सकता है और ऐसे में क्रिश्चियन वोट पड़ता भी है बीजेपी को अलग अलग राज्यों में। और ये कारण है कि केरला में इनरोड्स बनाने के लिए बीजेपी को लगता है कि ये एक जो है फॉर्मूला बहुत अच्छा होगा और शायद इसीलिए बीजेपी इस पर जोर भी दे रही है। हमने हाल ही में देखा था क्रिश्चियन, जब क्रिसमस के वक्त प्रधानमंत्री ने जो क्रिश्चियन समुदाय से बात की थी, वो मिले थे उनसे, उन्होंने उनको जो बहुत बधाई दी थी उस दिवस की। तो इस तरह से जो बीजेपी का जो शीर्ष संगठन है वो भी इस तरफ ध्यान दे रहा है। तो मुझे लगता है कि जो अल्पसंख्यक जो कम्युनिटी है या जो सम, आबादी है भारत में, वो भी कहीं ना कहीं बीजेपी के फॉर्म जो काम है, उनकी जो स्कीम्स हैं, उनको लेकर बीजेपी की तरफ झुकती नजर आ रही है।
बिल्कुल 400 प्लस का टारगेट लेकर बीजेपी चल रही है और अगर आपको 400 सीटें जीतनी है तो फिर आपको हर एक वर्ग का वोट चाहिए और हर एक वर्ग को साधने की कोशिश इस वक्त बीजेपी कर रही है। समीर जी, अगर सिर्फ मुस्लिम वोट की मैं बात करूं और ram mandir से इसे जोड़कर देखूं तो कई ऐसी तस्वीरें हैं, कई ऐसी खबरें हैं जिसमें मुस्लिम समुदाय भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है। इससे इतर इंडिया अलायंस मुस्लिम समुदाय को खुश करने के लिए ram mandir पर हिंदुओं के सेंटिमेंट्स हर्ट कर रहा है। क्या यह भी बीजेपी को फायदा और इंडिया अलायंस को नुकसान पहुंचा सकता है?
देखिए, निश्चित रूप से प्रधानमंत्री मोदी 2014 में जब प्रधानमंत्री बनकर दिल्ली आए थे, उसके बाद से आप देखिए प्रधानमंत्री मोदी के अल्पसंख्यक मंत्रालय जो पहले मुख्तार अब्बास नकवी के पास था और फिलहाल अभी स्मृति ईरानी के पास है, सत्तर से ज्यादा ऐसी योजना है जो सिर्फ मुस्लिम और अल्पसंख्यक लोगों के लिए शुरू की गई है। उनके एजुकेशन के लिए हो, उनको हेल्थ के लिए हो, उनके स्कॉलरशिप के लिए हो, हज यात्रा के लिए हो। हज यात्रा में कोटा प्रधानमंत्री मोदी ने बढ़ा के दिया था। और आप देखिए भारतीय जनता पार्टी के विधान परिषद सदस्य उत्तर प्रदेश में मुसलमान सबसे ज्यादा है कंपेयर अगर करोगे दूसरे पार्टियों से तो, तो भारतीय जनता पार्टी ने विधान परिषद भी मुसलमानों को भेजा है। मुझे लगता है प्रधानमंत्री narendra modi के सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय और सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास की जो योजनाएं रही है कि सबको साथ लेके चलना है, उसके कारण मुस्लिम वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी के पास बढ़ा है। तीन तलाक जैसे प्रधानमंत्री लेकर आए थे, उसके बाद मुस्लिम महिलाओं ने प्रधानमंत्री narendra modi और भारतीय जनता पार्टी पर विश्वास जताया। और मुझे लग रहा है जिस हिसाब से उत्तर प्रदेश के विधानसभा के चुनाव आए या उत्तर प्रदेश के निकाय चुनाव के परिणाम आए, वह बताता है कि मुसलमान अब भारतीय जनता पार्टी के पास देख रहा है, जो पढ़ा लिखा तबका है वह भारत मोदी की योजनाओं से प्रभावित है और भारतीय जनता पार्टी की तरफ आकर्षित हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले चुनाव में भी ये ट्रेंड बना रहेगा। और आप देखिए दो लोकसभा सीटें, आजमगढ़ और रामपुर। रामपुर तो आजम खान के लिए फेमस थी सीट, जहां से मुस्लिम ज्यादा वोटर्स है, वह सीट भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा के उपचुनाव के अंदर जीत ली। आजमगढ़, अखिलेश के जो एमवा समीकरण था आजमगढ़ में, वहां भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवार को जिताया है। तो मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के अलावा अगर आप पूरे हिंदुस्तान की बात करोगे तो भारतीय जनता पार्टी के प्रति मुसलमानों का आकर्षण बढ़ रहा है। अब ये मुसलमान इस बात को जानते हैं कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के बारे में <clears throat> एक नैरेटिव सेट किया गया था कि मुसलमान विरोधी है, प्रधानमंत्री मोदी ने 2014 और 2019 में जिस हिसाब से जीत हासिल की और जिस हिसाब से योजना इन लोगों के लिए लागू की है, देखिए योजना सबके लिए लागू हो रही है। प्रधानमंत्री आवास से मुसलमानों को भी घर मिल रहा है, शौचालय उनके लिए भी मिल रहा है, एजुकेशन के लिए उनके मिल रहा है, <clears throat> योजनाओं के लिए लोन उन्हें दिया जा रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब सबका साथ सबका विकास प्रधानमंत्री मोदी ने किया है और भारतीय जनता पार्टी जिस हिसाब से जमीनी स्तर पर अल्पसंख्यक विजय प्रधानमंत्री मोदी की योजनाओं को अल्पसंख्यक विभाग जो है भारतीय जनता पार्टी का जमीनी स्तर पर पहुंचा रहा है। अब ऐसा प्रतीत होता है कि मुसलमान का एक बड़ा वर्ग यह महसूस करता है कि प्रधानमंत्री मोदी को वोट देने पर मुसलमानों की भी प्रगति होने वाली है, क्योंकि कांग्रेस और दूसरे दलों को उन्होंने इतने साल 40 साल वोट देके देख लिया, उनकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था। अब 2014 के बाद 10 साल में ये बात महसूस करते हैं कि जब से प्रधानमंत्री narendra modi दिल्ली आए, भारतीय जनता पार्टी के 10 साल के शासनकाल में मुसलमानों के भी आर्थिक रूप से, शैक्षणिक रूप से स्थिति सुधरी है और अब वो विकास में सहभागी होना चाहते हैं और चाहते हैं कि प्रधानमंत्री योजनाओं का उन्हें भी लाभ मिले और वह भी आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से समृद्ध हो सके। और मुझे लग रहा है इसी कारण वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ना चाहते हैं और आकर्षित हो रहे हैं।
हम्म। लेकिन आरती जी, इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि आप भले ही जन कल्याणकारी योजनाएं चला लीजिए, आपने तीन तलाक से मुस्लिम महिलाओं का वोट अपनी तरफ खींच लिया, उनका आकर्षण अपनी तरफ आपने जरूर केंद्रित कर लिया, लेकिन ग्राउंड पर अभी भी ये मैसेज देने की कोशिश की जाती है बाकी पॉलिटिकल दल की तरफ से कि अगर बीजेपी आएगी तो आपके धर्म को खत्म कर दिया जाएगा, आपको जानबूझकर टारगेट किया जाएगा, आपकी मस्जिदों को तोड़ दिया जाएगा, आपको अपने धर्म की प्रैक्टिस करने की आजादी नहीं रहेगी। तो क्या इस नैरेटिव को तोड़ने में बीजेपी कामयाब हो पाएगी?
देखिए, ये सबसे बड़ा चैलेंज रहेगा बीजेपी के लिए, क्योंकि जो पोलराइजेशन हुआ इनफैक्ट पिछले इलेक्शंस में भी कहीं जगह कई जगह हुआ, और कांग्रेस ने उस पोलराइजेशन का फ़ायदा बहुत उठाया कर्नाटका में, बाकी जगह भी। और यहाँ पे 2024 की जब बात करते हैं तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा चैलेंज यही रहेगा, डिस्पाइट कि हाँ इतनी सारी स्कीम्स में प्राइम मिनिस्टर ने कहीं पे कोई भेदभाव नहीं किया, जितनी भी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है वो लोगों को उनके इकोनॉमिक स्टेटस पे मिलती है। ये कोई नहीं पूछता है कि आप मुसलमान हैं हिंदू हैं। तो अगर वाकई देखा जाए बहुत ही सेक्युलर पॉलिसीज़ या लिबरल पॉलिसीज़ जो प्राइम मिनिस्टर की रही है पिछले दस साल में, वो हर कम्युनिटी को, रिलीजियस कम्युनिटी को मिला है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड थे, उनकी ज़रूरतें थी। लेकिन आ, सबसे बड़ा जो चैलेंज यही है कि जब आप किसी एक समुदाय को ये कहते हैं कि आपका ईमान जो है, आपका मज़हब जो है वो खतरे में है, तो उस वक्त सारी आ, सारी की सारी स्कीम्स एक तरफ रह जाती है और जो भी नैरेटिव हुआ, मतलब जिस नैरेटिव की, की वजह से जो आपने कहा कि आकर्षित हुए हैं मुसलमान आ, महिलाएं कहिए या जो गरीब तबके के लोग हैं, पसमानदा जो है, क्या पसमानदा मुस्लिम वोटर इन सब जो पोलराइजेशन के जो अंश है या जो सब्जेक्ट्स है उनसे उठ के वो देख पाएगा इलेक्शन के दौरान? मुझे लगता है कि किसी हद तक ए पसमानदा वोट बैंक जो है वो उससे उठ ऊपर उठ, उठेगा और वो प्राइम मिनिस्टर मोदी को वोट देगा, क्योंकि कई सारे जो समीर जी ने कहा कि कई सारे, ये सिर्फ एजुकेटेड तबका नहीं है, ये इनफैक्ट गरीब तबका भी है जहाँ पे लोग पढ़े लिखे नहीं, लेकिन इतनी समझ है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी की स्कीम्स की वजह से उनको लाभ हुआ है, उनको फ़ायदा हुआ है और वो उनकी जो जीवन जो स्टेटस था सोसाइटी में, जो स्टेटस था पिछले दस साल में, वो सिर्फ वो बढ़ा है, वो घटा नहीं है। तो मुझे लगता है एक तबका, एक स्ट्रॉन्ग सेगमेंट होगा, एक क्रिटिकल वोट होगा, शेयर जो होगा मुस्लिम्स का, वो प्राइम मिनिस्टर को जाएगा और वो सिर्फ इसलिए जाएगा क्योंकि डेवलपमेंट, जो ऑल इंक्लूसिव डेवलपमेंट की वो बात करते हैं, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास की जो बात करते हैं, वो एक तबके में बिल्कुल उनके मन में और उनके मस्तिष्क में गया है।
मैं एक बात यहाँ पे कहना चाहूँगा, देखिए ये बात सही है कि प्रधानमंत्री की योजनाएं या फिर सरकार की योजनाओं के कारण जो है वो मुस्लिम वर्ग जो है वो बीजेपी की तरफ झुक रहा है, लेकिन आजमगढ़ या रामपुर जैसी जो जहाँ पे जीत हुई है बीजेपी, ये शायद सही एग्जाम्पल नहीं होगा। हम आजमगढ़ को एनालाइज करेंगे तो एक परसेंट वोट से बीजेपी जीती थी, वहाँ पे उसका वोट बैंक गिरा था, और दूसरी तरफ वहाँ पे समाजवादी पार्टी और बीजे बीएसपी के बीच में जो मुस्लिम वोट है वो बट गया था, इस कारण से वहाँ पे जो है बीजेपी की जीत हुई थी। तो ये कहना कि बहुत ज़्यादा कोई झुकाव मुस्लिम वर्ग का बीजेपी की तरफ है, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि प्रधानमंत्री ने जो योजनाएं दी हैं उसका सबको क्योंकि फ़ायदा मिल रहा है, वो मुस्लिम वर्ग को भी फ़ायदा मिलता है, इस कारण कहीं ना कहीं एक कुछ ना कुछ झुकाव जो है वो बीजेपी की तरफ बढ़ा है।